हाईकोर्ट एग्जाम के लिए हिंदी के टॉप 50 क्वेश्चन देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज़ आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, हिंदी की मूल उत्पत्ति किससे हुई है? चार ऑप्शन है, इसमें से हो जाएगा ऑप्शन डी शौरसेनी अपभ्रंश से। अगला है, भारत की प्रथम देश भाषा कौन सी है? Option A Pali. निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संस्कृत भाषा का अपभ्रंश है? Option D Pali. भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा व्याकरण। हिंदी में स्वतंत्र रूप में बोले जाने वाले अक्षर क्या कहलाते हैं? तो ऑप्शन ए स्वर कहलाते हैं। हिंदी भाषा में वे ध्वनियाँ कौन सी हैं जो दूसरी ध्वनियों की सहायता से बोली या लिखी जाती हैं? ऑप्शन बी व्यंजन। का खा गा घा सॉरी का खा गा और फा में से कौन सा उर्दू से लिया गया है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी खा। जिन शब्दों में अंत में आ आता है आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? ऑप्शन डी अकारांत कहते हैं। निर्देश है नौ से तेरह क्वेश्चन के लिए। निम्नलिखित प्रश्नों में चार वैकल्पिक वर्तनी दी गई है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। जैसे नौवें क्वेश्चन में आपको सही वाला बताना है कि कौन सा सही है। तो देखिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुच्छेद को ऐसे लिखते ना कि ऑप्शन ए वी और डी की तरह। अब दसवें क्वेश्चन में कौन सा शब्द आपका शुद्ध होगा? ऑप्शन बी पूंजीवाद, ऐसे लिखते हैं ना कि ऑप्शन ए सी और डी की तरह। अब ग्यारहवें क्वेश्चन में आपको बताना है कौन सा शब्द शुद्ध है। अंतर्निहित, ये वाला आपका सही हो जाएगा, बाकी के तीन आपके गलत हो जाएंगे। बारहवें में बताना है कौन सा सही है, तो ऑप्शन डी परीक्षा को ऐसे लिखते हैं ना कि ऑप्शन ए वी और सी की तरह। आप तेरहवें क्वेश्चन में देखते हैं कौन सा सही है, तो षड्यंत्र को ऐसे लिखते हैं ऑप्शन ए की तरह, ना कि ऑप्शन बी सी और डी की तरह। निर्देश है प्रश्न संख्या चौदह से सत्रह के लिए। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्दों में प्रयुक्त संधि के प्रकार का चयन उसके नीचे दिए गए विकल्पों से कीजिए। जैसे कि कवीश्वर, कवीश्वर में कौन सी संधि है? चार ऑप्शन है, तो इसमें से हो जाएगी आपकी दीर्घ संधि।
संसार में कौन सी संधि है? संसार में हो जाएगी ऑप्शन सी व्यंजन संधि। तन्मय, चार चार ऑप्शन है। तन्मय में आपका कौन सा संधि होगी? तो देखिए तन्मय में आपकी संधि हो जाएगी ऑप्शन ए व्यंजन संधि। इत्यादि, इत्यादि में आपकी कौन सी संधि होगी? देखिए यहाँ पर आधार आता तो इसमें कौन सी संधि हो जाएगी? यण संधि। अठारह से चौबीस क्वेश्चन के लिए निर्देश है, निम्नलिखित प्रश्नों में सही संधि विच्छेद का चयन कीजिए। पुनर्जन्म का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ऑप्शन बी पुनर्धन जन्म। पित्त ऋण, इसका क्या होगा संधि विच्छेद? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी पित्त प्लस ऋण। इत्यादि, इत्यादि का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ऑप्शन ए इति धन आदि। युधिष्ठिर का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ऑप्शन ए युधि धन स्थिर। जगदीश, जगदीश का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ऑप्शन ए जगत धन ईश। क्या हो जाएगा? जगत धन ईश। कनकटा का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ऑप्शन बी हो जाएगा कान धन कटा। रामायण का संधि विच्छेद क्या होगा? तो राम धन अयन। क्या हो जाएगा? राम धन अयन। पच्चीस से अट्ठाईस के लिए निर्देश है, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से उपयुक्त समास छांटिए। दशानन, सभी को पता होगा दशानन में कौन सा समास है। ऑप्शन बी बहुव्रीहि समास। रोग पीड़ित, रोग पीड़ित में कौन सा समास है? तो ऑप्शन डी रोग से पीड़ित, मतलब तत्पुरुष समास हो जाएगा आपका। प्रतिमान, प्रतिमान में आपका समास कौन सा होगा? तो देखिए आगे आप, आप उपसर्ग आ रहा प्रति, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी अव्ययी भाव समास। वीर पुरुष, वीर पुरुष में कौन सा समास होगा? ऑप्शन बी तत्पुरुष समास आपका हो जाएगा। अब देखिए निर्देश है प्रश्न संख्या उनतीस से तैंतीस के लिए, नीचे लिखे गए प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए।
उनतीस में आपका तत्सम शब्द कौन सा होगा? चंद्रमा। बाकी के तीन आपके गलत हो जाएंगे। और तीस में कौन सा आपका तत्सम शब्द होगा? विवाह। बाकी के आपके गलत हो जाएंगे। इकतीस में छांटना है तत्सम शब्द। ऑप्शन सी ओज। बाकी के आपके गलत हो जाएंगे। और बत्तीस में आपका कौन सा होगा? निर्मम। बाकी के आपके तीन गलत हो जाएंगे। तैंतीस में बताना है, तो तैंतीस में आपका तत्सम शब्द हो जाएगा सुमन। बाकी के आपके तीन गलत हो जाएंगे। निर्देश है प्रश्न संख्या चौंतीस से अड़तीस के लिए नीचे लिखे प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन करना है। जैसे चौंतीस में आपका तद्भव शब्द कौन सा होगा? कान। ओके, तत्सम आपका संस्कृत शब्द होते हैं और तद्भव जो संस्कृत के ना हो। पैंतीस में आपका कौन सा होगा? पीड़ा। और छत्तीस में आपका कौन सा हो जाएगा? छत्तीस में आपका हो जाएगा अंधेरा। और सैंतीस में, सैंतीस में हो जाएगा ऑप्शन बी बेत। अड़तीस में आपका कौन सा हो जाएगा तत्सम शब्द, सॉरी तद्भव शब्द? ऑप्शन बी तमंचा। अगला है परंपरा से एक निश्चित अर्थ में प्रयुक्त होने वाले शब्द कहलाते हैं। ऑप्शन ए योग ऋण। चालीस से चौवालीस क्वेश्चन के लिए निर्देश है, निम्नलिखित प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल या असंगत शब्द चिन्हित कीजिए। तो आपको गलत वाला बताना है। चालीस में आपका कौन सा होगा? आधी, ये आपका गलत हो जाएगा, असंगत है आपका आधी। और इकतालीस में कौन सा होगा? चार ऑप्शन है, तो इसमें से हो जाएगा बेमेल घर। और बयालीस में कौन सा होगा बेमेल असंगत? मस्तक। तैतालीस में बताइए, तैतालीस में आपका हो जाएगा नेत्र। चौवालीस में कौन सा होगा? तो चौवालीस में हो जाएगा खेद। पैंतालीस से उनचास के लिए निर्देश है, निम्नलिखित शब्दों के उपयुक्त पर्यायवाची छांटिए। जैसे कि स्वर्ग का पर्यायवाची क्या होगा? घ। कुबेर का क्या होगा?
तो धनाधिप। क्या हो जाएगा? धनाधिप। रात्रि का क्या हो जाएगा? विभावरी। भगीरथी की क्या हो जाएगा? भगीरथी का पर्यायवाची गंगा। विद्युत का क्या हो जाएगा? दामिनी। अब देखिए निर्देश है प्रश्न संख्या पचास से छप्पन के लिए। निम्नलिखित शब्दों के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विलोम शब्द छांटिए। सामंजस्य का विलोम शब्द क्या होगा? विवाद। ओजस्वी का क्या होगा? निस्तेज। पराक्रम का विलोम शब्द क्या होगा? भीरुता। क्या होगा? भीरुता। हर्ष का विलोम शब्द क्या होगा? विषाद। क्रोध का बताना है, क्रोध का विलोम शब्द क्या होगा? कृपा। और उत्तेजित का क्या हो जाएगा? उत्तेजित का हो जाएगा शांत। रंक का क्या होगा? रंक का ऑप्शन बी धनवान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? धनवान। निर्देश है प्रश्न संख्या सत्तावन से तिरसठ के लिए निम्नलिखित वाक्यों के लिए दिए गए विकल्पों में से उचित पद छांटिए। जैसे कि क्वेश्चन है, वह बालक जिसे गोद लिया गया हो उसको क्या कहेंगे? दत्तक। जिसको प्रसन्न करना कठिन हो तो उसको क्या कहेंगे? दुराराध्य। पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना, तो ऑप्शन ए प्रायश्चित। जिसका इलाज ना हो सके तो असाध्य। जो धन को व्यर्थ व्यय करता हो तो अपव्ययी हो। जो काम ना करना चाहे वो क्या होगा? ऑप्शन सी अकर्मण्य। जिसे ना देख सकें, ना सुन सकें और ना छू सकें तो वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है ऑप्शन डी अगोचर कहलाता है। अब देखिए प्रश्न संख्या चौंसठ से उनहत्तर के लिए निर्देश है, निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से उसके प्रकार को चिन्हित कीजिए। जैसे कि क्वेश्चन है, मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ से वंचित रहता है। देखिए यहाँ पर कामा भी लगा है और आगे अगला वाक्य भी जुड़ा है, तो यहाँ पर देखिए कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी संयुक्त वाक्य। जिधर धुआँ दिखाई दिया सब लोग उधर ही दौड़ पड़े, ये कैसा वाक्य है? ऑप्शन सी ये हो जाएगा मिश्र वाक्य।
मैंने कहा कुछ और उसने सुना कुछ और, तो ये कैसा वाक्य हो जाएगा? ये हो जाएगा ऑप्शन सी, मिश्र वाक्य हो जाएगा। व्यवहार में वह बिल्कुल वैसा ही है जैसे उसके पिताजी, तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, मिश्र वाक्य। दो दो वाक्य जुड़ रहे हैं। सत्संग करो सदाचारी बनो, तो ये कैसा वाक्य हो जाएगा? विधिवाचक। कैसा हो जाएगा? विधिवाचक आपका हो जाएगा वाक्य। प्रथम आने की कौन कहे, उससे परीक्षा पास भी नहीं की जाती, तो ये हो जाएगा संयुक्त वाच्य। सत्तर से चौहत्तर के लिए निर्देश है, निम्नलिखित प्रत्येक वर्ग में दिए गए चार चार विकल्पों में से शुद्ध वाक्य का चयन करें। जैसे कि सत्तर क्वेश्चन है, इसमें आपको सही वाला वाक्य बताना है। तो देखिए इसमें से हो जाएगा ऑप्शन बी, वह दंड के योग्य है, ये शुद्ध हो जाएगा। और इकहत्तर में आपको बताना है भारत में अनेकों जातियां, तो ये नहीं होगा। भारत में अनेकों जाति ये भी नहीं होगा। भारत में अनेकों जाति ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा, भारत में अनेक अनेक जातियां हैं। बहत्तर में देखिए चार ऑप्शन है, इसमें से आपका वाक्य कौन सा शुद्ध होगा? तो देखिए इसमें से हो जाएगा ऑप्शन सी, बच्चे को फल काटकर खिलाओ। अब तिहत्तर, थोड़ा सा टाइम दूंगा जिसमें आपको बताना है कि इसमें से आपका शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो देखिए इसमें से हो जाएगा ऑप्शन बी, उसे अनुत्तीर्ण होने की आशंका है। चौहत्तर में आपका शुद्ध वाक्य बताना है कौन सा होगा। तो ऑप्शन बी, पाठ पर पढ़कर कल आए। निर्देश है प्रश्न संख्या पचहत्तर से पचासी के लिए निम्नलिखित मुहावरों अथवा लोकोक्तियों के लिए उचित विकल्प चुनिए। अंगूठा दिखाना, इसका क्या हो जाएगा? देने से इनकार करना। अंधे के हाथ बटेर लगना, इसका क्या मतलब होगा? ऑप्शन डी, भाग्य से कोई वस्तु मिल जाना। आंख लगना, इसका क्या हो जाएगा? नींद आना। औंधी खोपड़ी, इसका क्या होता है? मूर्ख होना। कान का कच्चा, तो ऑप्शन डी, शीघ्र विश्वास कर लेने वाला। घाट घाट का पानी पीना, अनुभवी होना। आबैल मुझे मार, तो ऑप्शन ए, जानबूझकर मुसीबत में पड़ जाना। ढाक के वही तीन पात होना, इसका हो जाएगा सदा एक सा। निन्यानवे के फेर में पड़ना, तो इसका हो जाएगा धन कमाने में लगा रहना।
हथेली पर सरसों नहीं जमती, तो काम के लिए समय चाहिए, जब चाहो तब काम नहीं हो सकता। हींग लगे ना फिटकरी संग, हींग लगे ना फिटकरी रंग भी चोखा होए, तो इसका क्या हो जाएगा? बिना मेहनत फल पाना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे रसराज कहा जाता है? ऑप्शन ए श्रृंगार रस को। निर्देश है सत्तासी से अट्ठासी के लिए निम्नलिखित प्रत्येक गद्यांश को समझकर सही छंद का चयन कीजिए। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, जो जग हित पर प्राण निछावर कर पाता, जिनका तन है किसी लोक हित में लग जाता, तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें हो जाएगा रोला छंद। फिर है श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधार, ये आपने पढ़ा होगा, तो इसमें से आपका कौन सा हो जाएगा? सभी को पता होगा, दोहा छंद। नवासी से इक्यानवे के लिए निर्देश है, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए वाक्यों में प्रयुक्त अलंकार के भेद का चयन कर उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से कीजिए। जैसे कि बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तराघट ऊषा नागरी। तो इसका हो जाएगा रूपक अलंकार, इसमें आपका हो जाएगा रूपक अलंकार। अगला है फूले का सकल मही छाई, जनु वर्षा ऋतु प्रकट बुढ़ाई। तो देखिए इसमें अलंकार कौन सा होगा? तो देखिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन ए उत्प्रेक्षा अलंकार। या मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरोगी, इसमें अलंकार कौन सा होगा? ऑप्शन बी यमक अलंकार। अब देखिए बानवे से सौ के लिए निर्देश है, निम्नलिखित प्रश्नों में दी गई रचना के रचयिता का नाम का चयन कीजिए, दिए गए चार विकल्पों में से कीजिए करना है। जैसे कि गबन, गबन किसकी रचना है? मुंशी प्रेमचंद्र। कुरुक्षेत्र किसकी है? तो रामधारी सिंह दिनकर की। चित्रलेखा की अगर बात करें तो चित्रलेखा जो है भगवती चरण वर्मा की रचना है। यामा सभी को पता होगा, महादेवी वर्मा की है, ऑप्शन बी। गीतांजलि के रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। सिंपल सा क्वेश्चन है। काव्य क्षेत्र में प्रबंध शिरोमणि की उपाधि किसे दी गई है? तो मैथिली शरण गुप्त को। बच्चन जी ने प्रथम बार जीवन और मानवीयता के प्रति अपने प्रौढ़ भावों की वाणी किस कृति में दी है? तो प्रणय पत्रिका। नीचे दिए गए अवतरण के रचयिता का नाम का चयन कीजिए। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन जैसी। तो इसमें से हो जाएगा तुलसीदास। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, कोकिल विद्यापति की पदावली कौन सी भाषा में रचित है? तो मैथिली भाषा। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।